नमस्कार, Vindhya टाइम्स में आपका स्वागत है। इंदौर में जन्मी स्वर कोकिला लता मंगेशकर के निधन से पूरे प्रदेश में शोक की लहर है। प्रदेश के तमाम लोग अपनी संवेदनाएं सोशल मीडिया के माध्यम से व्यक्त कर रहे हैं। प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, Madhya Pradesh कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष व पूर्व सीएम कमलनाथ, पूर्व सीएम दिग्विजय सिंह समेत तमाम दिग्गजों ने अपनी शोक संवेदनाएं प्रकट की हैं। सीएम शिवराज बहुत भावुक हुए। उन्होंने सोशल मीडिया पर गहरा दुख जताया है और बोले कि स्वर के महायुग का अंत हो गया। लता दीदी, आपके बिना यह देश सूना है। गीत संगीत सुने हैं, हर घर सुना है। आपकी कमी कभी कोई पूरी नहीं कर सकता। गीत संगीत की देवी मानकर आपकी पूजा हम करते रहेंगे। सीएम शिवराज ने चार ट्वीट किए। उन्होंने आगे लिखा कि स्वर सम्राज्ञी परम श्रद्धेय लता मंगेशकर जी के निधन से अंतर्मन बहुत दुखी है, पीड़ा में है। देश ही नहीं समूचे विश्व में एक ऐसी स्वर साधिका को खो दिया जिन्होंने अपनी मधुर आवाज़ से जीवन में आनंद घोलने वाले असंख्य गीत गाए थे। Madhya Pradesh के राज्यपाल मंगूभाई पटेल ने लिखा कि स्वर कोकिला भारत रत्न लता मंगेशकर जी के निधन की खबर अत्यंत दुखद है। उनका जाना कला जगत के लिए अपूरणीय क्षति है। उनके परिजनों व प्रशंसकों को इस शोक संवेदना सहने की शक्ति प्रदान करे। वहीं पूर्व सीएम कमलनाथ ने लिखा कि स्वर कोकिला सुर साम्राज्ञी कई पुरस्कारों से सम्मानित Madhya Pradesh के इंदौर में जन्मी लता मंगेशकर के निधन का समाचार बेहद पीड़ादायक है। आज उनके निधन से संगीत का एक युग के अंत हो गया। उनका निधन कला क्षेत्र की एक ऐसी क्षति है जो कभी पूरी नहीं हो सकती। उन्होंने भारतीय संगीत को अपनी सुरीली आवाज़ से विश्व भर में पहचान दी है। उनके निधन पर शोक संवेदनाएं व्यक्त करता हूँ। इसके साथ ही तमाम लोगों ने अपनी संवेदनाएं व्यक्त की। दिग्विजय सिंह ने लिखा कि उनकी आवाज़ अमर है, वो कभी नहीं मर सकती है। और इसके साथ ही बी डी शर्मा ने अपनी संवेदनाएं व्यक्त की है। कैलाश विजयवर्गीय ने, जीतू पटवारी ने, बी डी शर्मा ने, तमाम लोगों ने सोशल मीडिया के माध्यम से संवेदनाएं व्यक्त की है। इसके साथ ही प्रदेश भर के लोग अपनी संवेदनाएं व्यक्त करते हुए लोग उनके गीतों को याद कर रहे हैं, उनके साथ Madhya Pradesh के संबंधों को याद कर रहे हैं और उन इस अमर उनके साथ Madhya Pradesh के संबंधों को व्यक्त कर रहे हैं और स्वर कोकिला को श्रद्धांजलि दे रहे हैं।